Jon Jones के हैवीवेट डिवीजन में एंट्री लेने का और रिटर्न करने का वेट हम सभी को है। हम सभी यूएफसी के फाइट फैंस इस दिन के वेट में थे कि कब Jon Jones वापस आए और उनका रिटर्न फिक्स हो जाए। तो यहां पर डेना वाइट ने भी इस बात को पहचान लिया है कि Jon Jones की रिटर्न फाइट को हम francis ngannou के हाँ करने के ऊपर छोड़ नहीं सकते, क्योंकि क्या पता francis ngannou दोबारा से फाइट करे ना करें। इसीलिए यहां पर यूएफसी ने और डेना वाइट ने एक बात सोच ली है कि Jon Jones की वापसी की तारीख को फिक्स कर दिया जाए और यहां पर यूएफसी ने Jon Jones की जो फाइट होगी उसकी तारीख फिक्स कर दी है और हम सभी फाइट फैंस को बता दिया है कि francis ngannou चाहे लड़े Jon Jones से चाहे ना लड़े, लेकिन Jon Jones के रिटर्न की जो तारीख है, जो डेट है, वो फिक्स हो गई है। और आज की इस वीडियो में हम उसी के बारे में बात करेंगे। लेकिन इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको कहना चाहता हूं कि अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियोस को अगर आपने लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर करें वीडियो को। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। यहां पर Jon Jones के रिटर्न की जो डेट है वो आ चुकी है। UFC 285 में Jon Jones मेन इवेंट में उतरेंगे। अब यहां पर आप लोग सोचेंगे कि क्या francis ngannou के साथ इनकी फाइट होगी। देखिए यूएफसी बहुत ट्राई कर रही है कि francis ngannou हां कर दे Jon Jones के साथ फाइट करने के लिए, लेकिन Jon Jones ने तो हां कर दी, लेकिन francis ngannou ये फाइट एक्सेप्ट नहीं कर रहा और francis ngannou अभी कोई फाइट करने के जो है मूड में भी नहीं है और ऐसा भी हो सकता है कि francis ngannou को यूएफसी छोड़ भी दे। इसीलिए अब francis ngannou से आगे बढ़कर यूएफसी अपने हैवीवेट डिवीजन के लिए सोच रही है। हैवीवेट डिवीजन की अगर हम बात करें तो शुरू में टॉप फाइव जो है फाइटर्स को एक बार देख ले। चैंपियन इसमें है francis ngannou, उसके बाद है सिरिल गान रैंक वन, रैंक टू है स्टीपे मियोचिच और रैंक तीन है कर्टिस ब्लेड्स। तो यहां पर रैंक थ्री Curtis Blaydes के साथ जो है Jon Jones की रिटर्न फाइट होगी, क्योंकि यहां पर बात यह कही जा रही है कि अगर UFC 285 में francis ngannou तैयार नहीं होते तो फिर Curtis Blaydes फाइनल हो गए हैं और इनके साथ ही फाइट होगी। और UFC 285 में francis ngannou रिटर्न नहीं करेंगे, 99.99% चांस ये हैं। तो यहां पर फाइट किसकी देखने को मिलेगी हमें मार्च में? हमें देखने को मिलेगी UFC 285 में Curtis Blaydes versus Jon Jones. Curtis Blaydes जैसा मैंने बताया इनकी रैंक थ्री है आज के टाइम पर। UFC 285 5 मार्च को होगी लॉस वेगस में अगले साल। तो अगले साल मार्च के अंदर हमें Jon Jones हैवीवेट कैटेगरी में रिटर्न करते हुए दिखाई देंगे। Curtis Blaydes की अगर मैं बात करूं तो Curtis Blaydes का करियर बहुत अच्छा है। इन्होंने सत्रह फाइट जीती हैं और खाली तीन फाइट आ रही हैं और ये अभी 2020 से जो है 2020 से अब तक ये सिर्फ एक फाइट आ रहे हैं, 5 फाइट जीते हैं और अभी पीछे 3 फाइट की विन स्ट्रीक के ऊपर ये चल रहे हैं। तो अभी नंबर 3 है ये, पिछले 2 साल के अंदर 5 फाइट जीते हैं, सिर्फ एक हारे हैं और अभी 3 फाइट की विन स्ट्रीक के ऊपर चल रहे हैं। और रेजर ब्लेड इनका निकनेम है, कर्टिस रेजर ब्लेड्स। तो यहां पर कर्टिस ब्लेड्स और Jon Jones के बीच हमें फाइट देखने को मिलेगी और ये फाइट काफी एक्साइटिंग होगी। तो यहां पर जो वेट था Jon Jones के रिटर्न का वो पूरा हो गया है और कर्टिस ब्लेड्स के खिलाफ ही वो UFC 285 में फाइट करेंगे, अपना कमबैक करेंगे। ये फाइट इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती है क्योंकि Jon Jones का जो बैकग्राउंड रेसलिंग का है, वैसे ही कर्टिस ब्लेड्स का जो बैकग्राउंड है वो भी रेसलिंग का है। तो हैवी वेट में रेसलिंग को टक्कर देने के लिए कर्टिस ब्लेड्स की रेसलिंग क्या रहेगी इतनी यूजफुल या नहीं रहेगी, क्योंकि Jon Jones का बैकग्राउंड भी रेसलिंग का है, कर्टिस ब्लेड्स का भी बैकग्राउंड रेसलिंग का हो गया। तो रेसलिंग एक्सचेंजेस जो होंगे इनके वो बिल्कुल बराबर की टक्कर के होंगे। क्या स्ट्राइकिंग के अंदर Jon Jones के पास इतनी पावर है कि वो हैवी वेट में जाकर भी तबाही मचा सकें? ये हमें UFC 285 में पता लग जाएगा, क्योंकि UFC 285 में francis ngannou नहीं तो कर्टिस ब्लेड्स अब तैयार हो गए हैं। 5 मार्च को UFC के अंदर Jon Jones की फाइट आना मेन कार्ड में तय हो गया है। आप लोग एक्साइटेड हैं या नहीं, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। और यह भी बताएं कि कर्टिस ब्लेड्स के साथ जब Jon Jones की फाइट UFC 285 में होगी तो जीतने कौन वाला है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं।